मस्कार आप सभी का एगेंस्ट करफ्शन 99 में बहुत बहुत स्वागत है आज हम लोग इस चैनल के माध्यम से जानेंगे किस प्रकार RTI लगाकर भरस्ट प्लिस पतादिकारी के खिलाब भी RTI परियोग कर उनके खिलाब 1221 में 25,000 रुपे का आर्थिक डंड लगवाया जा सकत है इसलिए पुलिस से डरे नहीं यदि आप सही हैं आप का काम सही है तो आप भरस्ट प्लिस पतादिकारी के खिलाब RTI लगाकर जरूर उसका उजागर कर उसके खिलाब कारवाई करवा सकते हैं चलिए आज मैं आप लोगों को दिखाऊंगा बिहार पुलिस के भरस्ट प् प्रकार अपने कारवाई को बचाने का काम क्या करते हैं और मैं उसके खिलाब किस प्रकार लरकर प्रस्ट अचार को उजागर करते हुई उसके खिलाब करवाई करने का प्लियास क्या करते हैं चलिए जो इस चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किये हैं वो अब सब्सक् और आप भी ब्रस्ट पुलिस पतादिकारी के खिलाप RTI लगा कर प्रस्टा चार का उजागर कर दोसी पर करवाई करवाशकते हैं। देखिए, यह मुझे SHO के द्वारा भीजा गया है, RTI में द्विती अपील की सुनवाई इस पर दो वरसों से चलती आ रही है, जिसमें कई बार चितावनी के बाव्यूद भी सही सूचना SHO सह PIO द्वारा नहीं दी जा रही है। देखिए, यह भीजा गया है, मेरा नाम और पुता है, परसंग सूचना आयो, वात संग क्या इतना दिनांग इतना में पारिता देश। किया, दूती अपील में मार्च 2021 से लगातार इस पर सुनवाई हो रही है, और सभी भरस्ट SHO सह PIO के साथ साथ मुझे भी गुमराह कर रहे थे, और अभी भी करते आ रहे हैं, जिस पर मैं भी अपना पक्ष रखते हुए, सुनवाई में पस्तित होकर, इन लोगों के खिला आप 21 और 22 के करवाई अवश्य करवाने का प्रियास कर रहा हूँ, जिससे आशा है कि इसमें दोसी इतने भी पुलिस पताधिकारी होगे, उस पर अवश्य करवाई होगी, उपर यूख परसंग इवंबिस्य के संदर में काना है कि आपके द्वारा दिनांग 27 बारा ठारा क प्रपत को में वर्नित बिंदू 1-6 तक जिसमें 1118-1712 तक से संबंदित आवेदन की सूचना की मांग की गई, इस आलोक में दिनांग 22-6-2020 को माननी सूचना आयोग बिहार पतना का ग्या पांक, इतना दिनांग इतना द्वारा पारी तादेश के आलोक में रतवारा उपी म उपलब्द सूचना बिंदू बार निम्न प्रकार है, पहला कि सरपूर अतवारा उपी में दिनांग के के 11-18 से 27-12-18 तक कितने आवेदन दिये गए हैं, तो इनका जवाब ये देते हैं 23 में, लगबग मैंने 27-12-18 को ही मांगी थी, और ये सूचना मुझे अभी दे रहे ह सूचना आयोक के आदेश पर की तैस आवेदन दी गई थी, अब आगे देखें इस वीडियो को बिना स्किप के वे अबस देखेंगें, जिससे आपको ब्रश्टाचार के बारे में भी जानकारी होगी, आप भी ब्रश्टाचार के खिलाप आसानी से RTI का प्रयोकर लर सकें दूसरा है प्रतेक आवेदन प्रपत्र का प्रमानिचा परती प्लब्द कराएं, आवेदक प्रविन कुमार सर्मा का आवेदन पत्र प्राप्थुआ जिसके अधार प्रात्मिकी शंख्या 34-16-19-11-18 के तहत धारा 107 के तहत कारवारी दोनों पक्षों के विरुद की गई ह आवेदन पत्र मूल में सगलगन कर संबंदित को भीजी गई, इस कारण से आवेदन पत्र इस ओपी में उपलब्द नहीं है, देखिये जो भी आवेदन दिया आता है उसकी च्छाया परती रखने का नियम रहता है, लेकिन इनों ने उसकी च्छाया परती भी नहीं रखी या उसकी परती को दवाने का प्रियास किया जा रहा है तीसरा देगे आवेदन पत्र पर क्या-क्या कारवाई हुई प्रविन कुमार सर्मा के आवेदन के अधार पे धारा 107 के तहट कारवाई की गई है जिसका प्राथ्मिकी शंख्या इतना है चोथा है प्रतेक आवेदन पर कियेगे पुलिस रिपोर्ट का प्रमानित चाया प्रती उपलब्ध कराएं प्रविन सर्मा से संबंधित 107 की प्रती अभी प्रमानित कर सगलन की जा रही है पाच मां किनकिन आवेदन पर 107 और 144 थारा लगा गया है क्रमांग 2 एवं 3 के अनु किनकिन आवेदन के बाद किस किस अपरादी पर अफायार दर्ज हुआ है प्रती का नाम और पूरा पता बताएं तो इस पर यह जवाब लिखें हैं देखें आप लोग कि कुल 12 आवेदन के अधार पर प्रात्मी की दर्ज की गई है जिसमें आवेदक के विरूत था जोधी पक्ष पर प्रात्मी की दर्ज नहीं है परती लिपी ये भेशते हैं वियार सुचना आयो को पुलिस सदिक्षक को पुलिस अवर निरक्षक को और अंचल पुलिस निरक्षक को जिसमें ये जो परती मुझे दिये हैं आप लोग देखें किस प्रकार भरस्टाचार क कहकर अभिपरमानित कर बरतमान एसे चो मुझे दिये हैं आप लोग ध्यान देखें कि यह किस प्रकार भ्रस्टा चारवा है यह प्रात्मिक्स की संक्यार 34-14-19-19-19-19-19-19-19-1918 की परती है आप देखें ठीक है 된 लेकिन तथकालीन SICO का कहीं हस्ताख्षर नहीं है यह पुलिस रिपोर्ट सही है यह गलत है यह गुमराह करने के ख्याल से दी गई है यह आप लोग अच्छी तरह अब समझ रहे होंगे जो 29 से 11 अठारा को रिपूर्ट बना है उस समय जो ततकालीन SHO हुए होंगे उनका स्ताक्षर और मोहर यहां चाहिए था लेकिन इसकी प्रमानित परती बर्तमान SHO द्वारा 4-2-3 को अभी प्रमानित कर भेजी दी गई है अब यह पुलिस रिपूर्ट गुमराह करने के लिए है या आवेदक को भ्रमित कर किया जा रहा है या सूचना आयोग को भी गुमराह कर किया जा रहा है आप लोग अच्छी तरह समझ गए होंगे यदि इस स्टेट में कोई पुलिस रिपूर्ट बना होगा तो उस समय के जो उसे चोर होंगे उनका अस्ताक्षर और मोहर यहां अवश्य होनी चाहिए थी जो नहीं है इस प्रकार ये लोग भ्रस्टाचार को बराबर दवाने का प्रयास करते हैं और पुलिस अधिकारे ही ऐसे अधिकारी अधिकान सुवा करते हैं जो सही सूचना ना देकर आवेदक के साथ सूचना आयोग को भी गुम्रा करते हैं आसा करता हूं मैं इस बाद में दोसी पर अवस्य करवाई करवाने में शफल रहूंगा क्योंकि इस पर मैं दो बरसों से लगातार सुनवाई करते आ रहा हूं इस बीच मुझ पर दो बार अफायार भी दर्ज करवाई जा चु की जा सुकी है आसा है आप लोग यदी सहयोग करेंगे आप लोग इस चैनल को सपोर्ट करेंगे तो मैं भारत में हो रहे भरस्टाचार में कमी अवस्य लाकर रखूंगा जैहिन